नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देश देशांतर में। मैं हूं प्रीति सिंह। देश देशांतर में आज हम बात करेंगे 21वीं सदी में एशियाई देशों के बढ़ते प्रभाव और खासकर भारत की बढ़ती भूमिका की। हैदराबाद में Deccan Dialogue के दूसरे Edition के उद्घाटन सत्र में अपने संबोधन के दौरान उपराष्ट्रपति एम Venkaiah Naidu ने बदलते वैश्विक परिदृश्य में वर्ल्ड बैंक, WTO जैसी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय और व्यापारिक संस्थाओं में बदलाव और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में विस्तार की जरूरत पर जोर दिया है। उनका कहना है कि 21वीं सदी एशियाई देशों की है जिसमें भारत की अहम भूमिका होगी और भारत कई ऐसे कदम उठा रहा है जिससे दुनिया के सामने खड़ी व्यापारिक मतभेद, तकनीकी असमानता, कनेक्टिविटी, जलवायु परिवर्तन, आतंकवाद और समुद्री सुरक्षा जैसी चुनौतियों का सामना प्रभावी ढंग से किया जा सके। इसके साथ साथ उपराष्ट्रपति ने कहा कि जैसे जैसे तकनीक का विकास हो रहा है उसकी मदद से भौतिक और डिजिटल कनेक्टिविटी के जरिए क्षेत्रीय संपर्क और सहयोग को मजबूत किया जा सकता है ताकि पूरे क्षेत्र की समृद्धि और विकास सुनिश्चित हो सके। आखिर आज कैसे बदल रहा है वैश्विक परिदृश्य, कितनी मजबूत रहने वाली है एशिया और खासकर भारत की भूमिका और इस भूमिका में क्या है चुनौतियां, इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं तीन खास मेहमान। हमारे साथ है Sanjay Bhardwaj, professor South Asian Study Centre JNU। आपका बहुत बहुत स्वागत है संजय जी। हमारे साथ है professor Aman Agarwal, director Indian Institute of Finance. Doctor Aman आपका भी, प्रोफेसर अमन आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। साथ ही हमारे साथ है major general retired Dhruv C Katoch, director India Foundation. आपका भी सर बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में। आ, संजय सर, अगर आपसे शुरुआत करूं तो ये काफ़ी समय से माना जाने लगा है कि अब जो 21वीं सदी है वो एशिया की सदी है और आज उपराष्ट्रपति ने एक बार फिर ये बात दोहराई जिसमें भारत की भी बड़ी भूमिका की बार बार उन्होंने बात कही है। पहले यूरोप और फिर अमेरिका की सदी के बाद अब एशिया की बढ़ती ताकत को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, मैं बहुत कुछ हद तक मैं उनकी बात से सहमत हूँ और उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से जो विश्व परिदृश्य की बात की है, आ, इसमें दो तीन बातें जो रिफ्लेक्ट हो रही है, जो उनके भाषण से भी और जो Deccan Dialogue उन्होंने उद्घाटन किया उसमें देखने को मिल रहा है कि कि जो विश्व परिदृश्य है आर्थिक दृष्टि से मल्टीपोलर है, सैनिक दृष्टि से भी कुछ हद तक मल्टीपोलर है, लेकिन अभी भी राजनीतिक दृष्टि से एक यूनिपोलर वर्ल्ड है। और जो इस साइंस एंड टेक्नोलॉजी की एज में जिस तरीके से हम ग्लोबल विलेज की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, इस इस ग्लोबल विलेज व्यवस्था में जहाँ पर भारत जैसे एशियाई देश, भारत जैसी इकोनॉमिक जो ताकत एक उभरती हुई ताकत के रूप में आ रहे हैं, तो जो विकासशील देश है उनके जो अपने हित हैं, तो सभी जो विकासशील देश है भारत को एक अपने नेता के रूप में, एक अग्रणी के रूप में देखते हैं। वो वो पाते हैं कि जो अभी भी जो इंटरनेशनल रिजीम्स हैं, जो पॉलिटिकल रिजीम्स हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, वो प्रोटेक्शनिस्ट हैं और वो आ, वो डिस्क्रिमिनेटरी है। तो जो विकासशील देश हैं जिसमें भारत एक अग्रणी भूमिका निभा सकता है, वो उम्मीद करता है और उनके भाषण में भी स्पष्ट रूप से परिलक्षित हुआ कि कि हमको एक नियम बेस एक नियम base anti discriminatory trading regime चाहिए, जिससे जो हमारे जो हित हैं, जो ग्लोबल जो जो ग्लोबल कॉमन्स हैं और जिसमें साउथ का जो ज़्यादा डेवलपिंग कंट्रीज़ का जो हित है, चाहे वो क्लाइमेट चेंज का इशू हो, चाहे वो एनवायरनमेंट का इशू हो, ट्रेड का इशू हो, टेररिज्म का इशू हो, या जो भी जो भी कंसर्न इश्यूज हैं जो ग्लोबल जो विकासशील देशों का है, उसको भारत कैसे एड्रेस कर सकता है। इसमें अगर हम देखते हैं कि भारत कर भी रहा है, बहुत सारे जो इंस्टीट्यूशंस एंड ऑर्गेनाइजेशंस में पिछले अगर हमारे प्रधानमंत्री की यात्राएं भी देखते हैं, चाहे वो एससीओ में है, एससीओ में हमने कोशिश किया है कि कैसे हम हम वहाँ पे कुछ सहमति हुई चाइना और रशिया और इंडिया के साथ में कि कैसे जो ग्लोबल वॉर हो रहा है, ट्रेड वॉर हो रहा है और किस तरीके से हम जो जो डेवलपिंग कंट्रीज और जो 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 कंसर्न कंट्रीज है उनके इंटरेस्ट को जो यूनिलेटरल पावर्स हैं उनके उनसे हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। दूसरा, अगर आप जी सेवन का सबमिट भी देखते हैं तो उसमें भी जो मुद्दा सबसे ज़्यादा जो डोमिनेट रहा वो मुद्दा रहा आर्थिक हितों का। आर्थिक बातें हुई, कैसे हम अपने व्यापार के हितों को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। प्रधानमंत्री जी ने एनवायरनमेंट पे, क्लाइमेट चेंज पे भी अपना भाषण दिया और उसमें अपने कंसर्न्स को को दिखाया। तो कहने का तात्पर्य ये है कि जो एक डिस्क्रिमिनेटरी रिजीम्स हैं, जो जो प्रोटेक्शनिस्ट है, और उसमें उसमें जो सबसे जो दृष्टिगोचर होता है वो होता है कि आप यूएन में जाइए, यूएन में कुछ ताकतों का एकाधिकार है। भारत कहता है कि डिस्क्रिमिनेट ये इसमें ये डिस्क्रिमिनेटरी है, सब रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, इसको एक्सपेंड करना चाहिए, इसको रिफॉर्म करना चाहिए। WTO में जाएं, वहाँ पर चाइना और भारत साथ खड़े हुए दिखते हैं क्योंकि वो डिस्क्रिमिनेटरी है, कुछ जो जो कंट्रीज़ हैं, डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, उनका एकाधिकार है। तो हम इस इस परिदृश्य में, इस बदलते परिदृश्य में, और बहुत अच्छी तरीके से जो अपने भाषण में उन्होंने बात कही कि कैसे हम अग्रणी भूमिका निभा सकते हैं और कैसे जो नई नए जो इनोवेशंस हो रहे हैं, जो नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, उसमें हम अपना किस तरीके से दबदबा बढ़ा सकते हैं ताकि भारत की एक एशिया में जो एक उभरता उभरता एशिया है जिसमें भारत और चाइना की तरफ विश्व देख रहा है, उसमें भारत कैसे एक अग्रणी भूमिका निभा सकता है।
जी। ठीक है। और अमन सर, जैसे नए इनोवेशन, नई टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, ग्लोबल विलेज एक तरह से पूरा संसार बन गया है और जो व्यापार के तरीके हैं वो भी काफ़ी अब बदल गए हैं, जिसका जिक्र खुद उपराष्ट्रपति ने किया कि the older patterns of trade and commerce are in the process of an ongoing paradigm shift. पहले आप ये शिफ्ट समझाइए थोड़ा, किस तरह से बदल रहा है व्यापार को लेकर वैश्विक परिदृश्य।
देखिए जी, इसको समझने के लिए पहले हमें एशिया और हिंदुस्तान को थोड़ा समझना ज़रूरी है। एशिया जो है इस समय, जिसमें हिंदुस्तान भी आता है, जापान भी आता है, साउथ ईस्ट एशिया भी आता है, पैसिफिक कंट्रीज़ भी आती हैं, चाइना भी इसका भाग बनता है, करीबन साढ़े चार बिलियन लोगों का रह, रह, रहते हैं इसमें, जिसमें से करीबन एक एक पॉइंट तीन बिलियन लोग हिंदुस्तान में वास करते हैं। इसकी अगर हम जीडीपी देखें तो इसकी जीडीपी करीबन बत्तीस ट्रिलियन डॉलर की है, जनरल जीडीपी जो होती है, नॉमिनल जीडीपी। अगर पीपीपी मोड में देखें तो करीबन 65 ट्रिलियन, 66 ट्रिलियन डॉलर के आसपास है। अगर हम इसको वर्ल्ड से कंपेयर करें इस जीडीपी को, करीबन 40 प्रतिशत जो वर्ल्ड की जीडीपी है वो एशिया से आती है नॉमिनल टर्म्स में, और करीबन बावन प्रतिशत जीडीपी पीपीपी मोड में वर्ल्ड से आती है। हिंदुस्तान आज जो है 2.7 ट्रिलियन डॉलर्स, अगर 2019 के आंकड़े देखें तो तीन, थ्री पॉइंट वन ट्रिलियन डॉलर के करीब माना जा रहा है। और जो पीपीपी मोड में जब इसको देखते हैं तो करीबन 10 ट्रिलियन से ज़्यादा की इकोनॉमी माना जाता है। विश्व के अंदर इतनी बड़ी जनसंख्या होने के बाद, ग्रोथ होने के बाद, जो ट्रेड के अंदर ग्रोथ हुई, जो नब्बे के दशक में एशियन कंट्रीज़ के ऊपर फोर्स किया गया, नए नए माध्यम ट्रेड के फोर्स किए गए, ओपननेस करने की बात की गई, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन एक ट्रेंड माना जाता था, मनमोहन सिंह ने जी भी किया 1991 में फोर्स के अंडर। तो वो जो चरम आया नब्बे का, उससे जो ये डेवलपिंग इकोनॉमीज और हिंदुस्तान ओपन हुए, अब वो इतने ओपन हो गए हैं कि वो एक बहुत कड़ा जो है चैलेंज विश्व की धरती पे रखते हैं। आज हिंदुस्तान अपना रॉकेट, अपना जेट खुद हिंदुस्तान में लॉन्च करता है, जबकि पिछले सैकड़ों सालों, साठ सत्तर सालों से वो बाहर रशिया, अमेरिका, कुछ और देशों से कहता था कि मेरे को लॉन्च करना है, बना लेता था पर लॉन्च करने के लिए भी बाहर जाना पड़ता था। हमने अपना जो मार्स पे पहुंचाया सबसे कम रेट के ऊपर, सबसे कम वृद्धि में और पहली बार में उसको पहुंचाया। ये चीज़ें मानने वाली हैं कि हम ये हिंदुस्तान में कर पाएँ। ये क्यों हो पाई हैं? क्योंकि हिंदुस्तान ने और उसकी जो युवा शक्ति है हिंदुस्तान की, करीबन पैंसठ प्रतिशत लोग पंद्रह साल से लेके 45 इयर्स की एज ब्रैकेट में आते हैं, जो प्रोडक्टिव एज जिसे हम मानते हैं। ऐसा नहीं कि उसके बाद प्रोडक्टिव नहीं होते, बट जो मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी की एज मानी जाती है, उनको देखें तो उन्होंने टेक्नोलॉजी को एम्ब्रेस किया, नए सिस्टम्स को एम्ब्रेस किया, नई फॉर्म ऑफ इकोनॉमिक फ्रेमवर्क्स को एम्ब्रेस किया। अब हम देखें जनधन स्कीम जो लागू की गई, बत्तीस करोड़, तैंतीस करोड़, आज के ज़माने पैंतीस करोड़ के करीब खाते खुले हैं। वर्ल्ड के अंदर ये पहली ऐसी स्कीम है जो फाइनेंशियल इंक्लूजन के अंदर हुई है और हिंदुस्तान में इसका पूरा पूर्ण हुआ। और अभी हम पाँच साल पूरे किए हमने उस स्कीम के, करीबन एक लाख करोड़ उन अकाउंट्स में पैसा है, छोटे छोटे लोगों का पैसा है जो कहते थे कहाँ से आया पैसा, देखिए पैसा है, वो बढ़ बढ़ के आगे। मेरे विचार में जो ये नई टेक्नोलॉजीज़ हैं, नए फ्रेमवर्क्स हैं, चाहे डिजिटल पेमेंट हो, डिजिटल गेटवेज हो, डिजिटल माध्यम से अपने माल को बेचना हो, ट्रेड एंड कॉमर्स हो, पहली बार हिंदुस्तान में देखने को मिला फरवरी 2019 में कि अमेरिका से करीबन 10 से 12 इंडस्ट्रियलिस्ट, टॉप इंडस्ट्रियलिस्ट के सीईओस इंडस्ट्रीज के, वो आए हिंदुस्तान में सीईओ से मिलने के लिए। हिंदुस्तान से तो सीईओस साल प्रति साल, देश प्रति दस जाते ही थे मिलने के लिए कि हमारे यहाँ बिजनेस लाइए। पहली बार हमें देखने को मिला कि वहाँ के सीईओज आ रहे हैं कि हमारे साथ हैंडशेक करना चाहते हैं। ये कि मिलाप की बात मेरे को याद है, आज से पाँच दस साल हज़ार साल पहले जब हिंदुस्तान होता था, जिन्होंने हिंदुस्तान ने ट्रेड इंट्रोड्यूस किया, कपड़े, स्पाइसेस इंट्रोड्यूस किए यूरोप को, उनको पता ही नहीं था। वो उस समय ये होता था कि हिंदुस्तान से माल आया है, ये खरीद लो, जिस दाम पे है खरीद लो। हमारी जो विख्यातता है वो वैसी ही अब दोबारा बनती नजर आ रही है। जो एक सोने की चिड़िया की फीलिंग थी वो निकल के आ रही है। और हिंदुस्तान फॉर्चुनेटली क्योंकि डेमोक्रेटिक रहा, एक ऐसा नहीं रहा कि किसी एक रीजन रिलीजन के प्रति, किसी एक प्रांत के प्रति रहा हो, सबको लेके साथ चला है, पूरी तरह फैला हुआ है। वही ऐसा रशिया बहुत बड़ा है, हाँ। अमेरिका बहुत बड़ा है, चाइना बहुत बड़ा है, पर वो कॉर्नर्स पॉकेट्स में है। हिंदुस्तान में जो डेवलपमेंट है, चाहे वो जम्मू कश्मीर लें, चाहे कन्याकुमारी लें, इधर गुजरात लें या इधर बंगाल लें, सब तरह फैली हुई है और वो हर एक प्रांत अपनी अपनी क्षमता लेके आता है।
जी।
तो एक ये जो कंसोलिडेटिंग फैक्टर है हिंदुस्तान का, इसमें रिलीजन हो, रीजन हो, सबको जोड़ के जो एक आगे निकल के आता है, वो एक डिसरप्टिव मूवमेंट को पॉजिटिविटी की तरफ हमें देखने को मिलता है।
जी।
और इसी वजह से आज ये है कि करीबन छः साढ़े छः बिलियन डॉलर हिंदुस्तान में आज भी हर महीने हिंदुस्तान में निवेश हो रहे हैं, जबकि विश्व में मेजर मंदी छाई हुई है, फिर भी हिंदुस्तान में छः साढ़े छः बिलियन डॉलर के करीब हर महीने हमें रिसीव हो रहे हैं। ये इसीलिए है कि हिंदुस्तान जो डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज़ को अपनी ग्रोथ के लिए एम्ब्रेस कर रहा है, और जो हमारे उप प्रधान राष्ट्रपति साहब ने कहा, Vice President साहब ने कहा, वो क्लियरली उनकी स्पीच में निकल के आता है कि किस तरीके से economic diplomacy, economic governance Hindustan को और एशिया को अगले चरम में लेके जा रहा है और विश्व के अंदर नंबर वन पोजीशन पे लेके पहुंचेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। और कटोच सर, विकास के लिए एक जो बड़ा अहम पैमाना है वो शांति और सुरक्षा है। खासकर हम एशिया में देखें या उसके बाहर देखें, भारत की जो नीतियाँ रही हैं, जो सोच रही हैं शांति और सुरक्षा को लेकर, कितनी बड़ी भूमिका निभाता एशिया के अंदर और बाहर भारत नजर आ रहा है?
<clears throat> देखिए, अगर आपने अपने विकास को बढ़ाना है और अपने देश को आगे बढ़ाना है तो जो माहौल वैसे होना चाहिए कि वो शांति हो। जब लड़ाई और झगड़ा होता है तो जो फंड्स फ्लो है वो देश से दूसरे देश को चले जाती है। इस समय पर अगर आप देखोगे भारत और पाकिस्तान की हालत, मैं सिर्फ एक बड़े मोटे तौर पर कंपैरिजन देना चाहता हूँ तो भारत में क्योंकि इकोनो इंटरनल स्टेबिलिटी है, बेशक हमारे पॉकेट्स में कुछ डिस्टर्बेंसेस हैं, लेकिन बाय एंड लार्ज पूरे देश में स्टेबिलिटी है।
जी।
तो फंड्स जैसे प्रोफेसर अग्रवाल ने थोड़ी देर पहले बताया, वो इनफ्लोज आते जा रहे हैं इन बिलियंस ऑफ डॉलर्स, और पाकिस्तान में क्योंकि इंस्टेबिलिटी है वो आउटफ्लोज चले जा रहे हैं। ये मैं समझता हूँ ये बहुत ज़रूरी बात है समझना। अभी एक और मैं इसके साथ बात जोड़ना चाहता हूँ हाँ, जो पहले इसका जिसके ऊपर चर्चा हुई है कि Asian Century क्यों, क्योंकि Asian Century बेसिकली क्योंकि पहली बार सेंचुरीज में जो एशिया की जो इकोनॉमी है वो वर्ल्ड की इकोनॉमी से अभी आगे बढ़ गई है पहली बार।
हाँ।
और ये बात समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पहले दो बड़ी इकोनॉमीज होती थी, एक भारत की और एक चीन की। भारत की इकोनॉमी चार पाँच सौ साल पहले अगर आप देखोगे तो नंबर वन थी दुनिया में, उसके बाद चीन ने उसको ओवरटेक कर दिया, फिर भारत का डाउन स्लाइड चलता रहा और पिछले 200 सालों में चीन का भी डाउन स्लाइड चलता रहा फोर्टी नाइन से पहले। ये जो टर्न अराउंड जो हुआ है, अब जाके बेसिक फैक्टर है भारत और चीन जिस प्रकार से तरक्की कर रहे हैं वो टर्न अराउंड हो गया है, और साथ ही आसियान कंट्रीज, कोरिया, जापान और अरब वर्ल्ड में जो भी टर्न अराउंड हुआ है, ये ये एक बहुत ज़रूरी बात है। अभी देखिए कॉन्फ्लिक्ट, अभी जब जब तक हम कॉन्फ्लिक्ट में फंसे हुए हैं, आ, जिस प्रकार से हम डेवलपमेंट चाहते हैं वो हो नहीं सकती है। अभी हम वेस्ट एशिया की बात करेंगे। वेस्ट एशिया में इतने इतना प्रोग्रेसिव इलाका था ये, लेकिन वहाँ पर हालत क्या हो गई। अभी आप सीरिया और इराक में जो डिस्टर्बेंसेस हुई है, जहाँ तक इराक में तकरीबन तकरीबन स्टेबिलिटी आ गई है, लेकिन सीरिया में अभी तक नहीं आई है, और दोनों जगह में इस्लामिक स्टेट अभी तक भी घुसा हुआ है। वो जो इंस्टेबिलिटी पैदा करता है वो पूरे इलाके की डेवलपमेंट को पीछे रोक देता है। दूसरा, अभी तक भी इसराइल और ईरान और सऊदी अरेबिया के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, जो सुन्नी शिया जिसकी डोमिनेशन की बात करते हैं, वो भी जाके एक एथनिक कॉन्फ्लिक्ट के तौर पे वहाँ पर वो एक प्रॉब्लम खड़ा कर देता है। अगर आप हिंदुस्तान की बात देखिए तो हिंदुस्तान पाकिस्तान के जो कॉन्फ्लिक्ट चली जा रही है 1947 से, अगर आप देखें कि अगर ये कोऑपरेटिव मोड में आ जाए तो कितना कितना फ़र्क पड़ जाएगा इकोनॉमी में। अफगानिस्तान पिछले 30-40 सालों से डिस्टेबलाइज्ड है। अभी जैसे ही बांग्लादेश के साथ हमारे रिलेशन सुधर गए हैं तो देखिए कितना फ़र्क पड़ गया दोनों देशों की इकोनॉमी में, और ख़ास करके जो इंटरनल ट्रेड है, जो रूट्स जो हमारे india से अभी जाने लगे हैं नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ ईस्ट india को, और वहाँ से फिर जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी जो हमारी है, वो रास्ते जो अभी खुल गए हैं, मैं समझता हूँ ये बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए सिक्योरिटी का माहौल पैदा करना देश की देश को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज़रूरी है। और ये खुशी की बात अभी है कि जो हिंदुस्तान की, क्योंकि मैं इसका स्टडी बहुत सालों से करता रह रहा हूँ, जो हमारा नक्सल एरिया है जहाँ पर इस समय पर आ, कुछ लेवल तक इंस्टेबिलिटी है, वो बहुत जल्दी कंट्रोल में आ रहा है। नॉर्थ ईस्ट में जो डिस्टर्बेंसेज है वो कंट्रोल में आ रही है और मुझे पूरी उम्मीद है कि जम्मू और कश्मीर वही स्थिति में आ जाएगा एक या दो एक या दो साल के अंदर जो फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में उधर की हालत थी। तो ये मैं समझता हूँ कि जैसे ही इंटरनल स्टेबिलिटी हिंदुस्तान भारत की बढ़ती जाएगी, हमारी इकोनॉमिक तरक्की और तेज़ होती जाएगी।
बिल्कुल। और जो हम Vice President की पूरी स्पीच देख रहे हैं उसमें हम देखें संजय सर, तो वो जो ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें रिफॉर्म्स की बात बार बार कर रहे हैं। वो कह रहे हैं आप ज़मीनी हकीकत को आप समझिए, जो रिफॉर्म्स हैं सिर्फ व्यापार के तरीके ही नहीं, बाकी भी जो हकीकत है उनको समझिए। और उन्होंने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में भी कहा है कि थोड़ा आप इसको डेमोक्रेटिक बनाइए, इसको विस्तार दीजिए थोड़ा और। ये कितना बड़ा पॉइंट है?
नहीं, ये बहुत बड़ा अपने आप में मुद्दा है। देखिए, भारत लार्जेस्ट वर्ल्ड की लार्जेस्ट फंक्शनल डेमोक्रेसी है। कितने बड़े क्षेत्र को रिप्रेजेंट करते हैं हम, एक इमर्जिंग इकोनॉमी है वर्ल्ड में। और सबसे बड़ी बात कि अभी आप जहाँ पे भी देखते हैं कि भारत के जो अपेक्स लेवल की विजिट्स होती हैं, चाहे फ्रांस हो चाहे आप गल्फ़ कंट्रीज़ हों, सब जगह भारत के इस दावे का समर्थन करते हैं कि यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल्स में रिफॉर्म्स होना चाहिए और भारत का स्थायित्व होना, स्थायी परमानेंट मेंबरशिप होना चाहिए। और तभी एक कहेंगे कि एक रूल बेस्ड, एक नॉन डिस्क्रिमिनेटरी रिजीम स्थापित होगा जब आप दुनिया के अगर वन सिक्स पॉपुलेशन को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आपको इंटरनेशनल जो इंस्टीट्यूशंस हैं, यूएन है, उसमें आप आप भागीदारी नहीं बढ़ा रहे हैं, उन भारत का वजूद नहीं बढ़ा रहे हैं, तो आप वो जो नॉन डिस्क्रिमिनेटरी रिजीम्स हैं उसको आप कंटिन्यू करना चाहते हैं। लेकिन भारत देखिए बहुत सिस्टमेटिकली, मैं दोनों के सुन रहा हूँ, बहुत बड़ा सिस्टमेटिकली चल रहे हैं कि तीन लेवल पे रिफॉर्म्स आ रहे हैं।
हाँ।
एक तो आप डोमेस्टिक क्षेत्र देखेंगे, एक रीजनल लेवल पे देखेंगे और इंटरनेशनल लेवल पे देखेंगे। जो डोमेस्टिक लेवल पे कठोर साहब ने बहुत कहा कि सिक्योरिटी एनवायरनमेंट्स हम बना रहे हैं, लेकिन हम पॉलिसी पर्सपेक्टिव में भी चल रहे हैं कि हम अपने देश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को इतना मजबूत कर रहे हैं कि हम एक दूसरे को जोड़ रहे हैं।
हाँ।
जो डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, जिसमें आप जो जो प्रोजेक्ट सागरमाला है या प्रोजेक्ट मौसम है, कैसे हम कल्चरली और फिजिकली कनेक्ट कर रहे हैं देश के भीतर, ताकि हम जो हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो फ्लो हों, जो सर्विसेज हैं, भारत जो दुनिया में जाना जाता है सर्विस प्रोवाइडिंग के लिए, वो उसमें फ्लो आए और भारत के दूसरे जो क्षेत्र हैं जिसमें जो पिछड़े हुए हैं कुछ कुछ क्षेत्र, उनमें बढ़े। जो रीजनल लेवल पे भी हम कई इनिशिएटिव्स आए हैं कि हमारा जो एक यूनिलेटरल अप्रोच रहा है पिछले कुछ पिछले वर्षों में, उसमें काफ़ी कुछ परिवर्तन आया है पिछले करीब आठ दस साल से, और हमने उसको यूनि यूनिलेटरल और बायलेटरल से हमने मल्टीलेटरल मल्टीलेटरलिज्म की तरफ हम गए हैं। और उसमें जो खास बात आई है कि जैसे हमने बी वी I N की बात की कि भारत, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान को एक एक तरीके का एक कनेक्टिविटी हम प्रोवाइड कराएं। और कटोच साहब ने कहा कि उसको नॉर्थ ईस्ट को जो बांग्लादेश लॉक था उसको हम लैंड लिंक बना दें। बेसिकली हम उसको Myanmar South East Asian country से जोड़ें, बांग्लादेश से जोड़ें, गल्फ कंट्रीज़ का एक्सेस बनाएं, ताकि एक एक तरीके का फ्लो, एक पॉलिसी शिफ्ट आया है। कैसे हम रीजन रीजन से ग्लोबल मार्केट की तरफ जुड़ रहे हैं, कैसे हम अपने अपने जो रिसोर्सेज हैं, जो अपनी सेवाएं हैं ग्लोबल मार्केट में हम आगे बढ़ा रहे हैं, तभी हम एशियन इकोनॉमी और एक Asian Century की बात कर रहे हैं। और इसमें जो सबसे बड़ी बात आई कि जो एक्ट जो लुक ईस्ट पॉलिसी पॉलिसी थी, बहुत कुछ हद तक नहीं हुआ था, उसको हमने एक्ट ईस्ट पॉलिसी और पिछली जो मोदी सरकार रही, पिछला पूरा पाँच साल इन्होंने नॉर्थ ईस्ट और और साउथ ईस्ट एशियन एशिया की तरफ कनेक्ट किया। और जो इसमें जो ग्लोबल इकोनॉमी से जोड़ने की बात कही, खासकर जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ जोड़ने में, जिसमें ईस्ट एशिया समिट हो या आसियान में समिट में पार्टिसिपेशन हो, और जो हमारे प्रोजेक्ट्स है कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट्स है या ट्राइलेटरल रोड कनेक्टिविटी है थाईलैंड से जोड़ने का, और जो दूसरे बड़े प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें ट्रांस एशिया पैसिफिक प्रोजेक्ट्स हैं, कैसे हम जो ईस्टर्न ईस्ट एशिया की इकोनॉमी है जिसमें नॉर्थ साउथ कॉरिडोर और
जी। जी।
नॉर्थ वेस्ट ईस्ट कॉरिडोर में भारत जि, जितने भी प्रोजेक्ट्स ग्लोबल प्रोजेक्ट्स हैं, सब प्रोजेक्ट्स में भारत कहीं ना कहीं शामिल करने की एक दौड़ लगी हुई है, चाहे वो चाहे वो चाइना में हो, चाहे वो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हो या अमेरिकन कोई प्रोजेक्ट हो।
हम्म।
तो एक दृष्टि हो दृष्टिगोचर हो रहा है कि भारत कैसे ग्लोबल इकोनॉमी से इंटीग्रेट होता है। उसका सबसे बड़ा कारण है कि भारत एक इमर्जिंग इकोनॉमी है, जो परचेजिंग पावर कैपेसिटी है यहाँ काफ़ी हाई है। आप देखिए, बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ, अभी मोदी जी ने बहरीन और यूएई में में उन्होंने यात्राएं की, दोनों देशों ने बढ़ चढ़कर भारत के प्रधानमंत्री के साथ में आर्थिक सहयोग की बात की।
हम्म।
उनको लग रहा है कि भारत एक इमर्जिंग इकोनॉमी है और अगर और सब और और एक सोर्स है जो हमारे यहाँ से तेल का आयात कॉन्स्टेंटली तेल का आयात कर पाएगा। तो मेरा मेरा हाँ तो मेरा ये है कि भारत ये ये जो अपना एक स्टेचर, ग्लोबल स्टेचर बढ़ा रहा है इकोनॉमिक, मिलिट्रीली, पॉलिटिकली, उसी के साथ भारत इस दृष्टि इस इस दिशा में भी काम कर रहा है कि जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, जिसमें यूएन की आपने बात की या WTO की बात की, कि जहां पे भी हम सेलेक्टिव पार्टनरशिप डेवलप करेंगे।
और अपने यहाँ का सबसे बड़ा सम्मान देना भी। हम्म। हम्म।
अगर WTO डिस्क्रिमिनेटरी है तो चाइना के साथ हमको सेलेक्टिवली चलना है, चाइना के साथ कोऑपरेट करना है तो हम निश्चित रूप से करेंगे। जहां पे यूएन मेंबरशिप की बात है तो अमेरिका को हमको साथ में लेना है या यूरोपियन कंट्रीज़ को साथ में लेना है, हम लेंगे। जहां क्योंकि विरोध चाइना हम हमारा अगर विरोध करता है तो हम दूसरे का, तो भारत का जो पॉलिसी में एक जो मेजर शिफ्ट आया है वो भारत की जो इकोनॉमी जो हम बात कर रहे हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी भारत की सेंचुरी होगी या एशिया की सेंचुरी होगी, तो इस दिशा में हम कारगर काम कर रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म। ठीक है, और इसी को अगर आप और समझाएं सर, क्योंकि आज हम देख रहे हैं क्लिक पे बहुत कुछ खरीदा जा सकता है, मतलब एक इंटरनेट बहुत बड़ा ज़रिया बन चुका है, युग बदल चुका है। इसीलिए मैं रिफॉर्म्स की बात इसलिए कह रही हूँ कि Vice President ने बार बार रिफॉर्म्स की बात कही है, WTO थोड़ा रिफॉर्म्स पे ध्यान दे, तो ये रिफॉर्म आज के समय के साथ करना ये कितनी बड़ी ज़रूरत बन गई है।
बड़ी अच्छी बात करी। आई थिंक रिफॉर्म्स इस समय हिंदुस्तान में पिछले पाँच सालों में इतने रिफॉर्म्स हो गए हैं जो पिछले दो तीन दशकों में हिंदुस्तान में नहीं देखने को मिले।
हुए हैं।
आ, उसके कुछ पॉजिटिव्स भी रहे, आउटफॉल्स नेगेटिव भी रहे, बट वो रिफॉर्म्स हिंदुस्तान का हमेशा एक इंपॉर्टेंट पहलू रहा है। और ऐसा नहीं है कि हिंदुस्तान बदला नहीं है, चाहे चार हज़ार साल हो, चाहे तीन सौ साल, चाहे दो सौ साल हो, हिंदुस्तान में बदलाव शुरू से लगातार कंटिन्यूसली आता रहा है। जो बहुत अहम बात मेरे विचार में उप राष्ट्रपति साहब ने कही वो ये थी, एक तो कि जो यूथ है और उनको लेके जॉब्स की उन्होंने बात करी कि जो जॉब्स, जो यूथ देखता है जॉब्स, आज उसका एक देखने का नज़रिया जॉब के प्रति बदल गया है।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
पहले जिसको हम कहते थे इन्वर्टेड कॉमर्स में रोज़गार, की सरकार देगी मेरे को जॉब, उसी को जॉब कहेंगे, बाकी जो लोग काम कर रहे हैं वो जॉब नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
तो वो रोज़गार जो था एक बहुत अहम चीज़ होती थी। पर आज का जो यूथ है वो उस रोज़गार को नहीं देख रहा है, वो देख रहा है कि मैं कैसे, चाहे मैं कहीं काम करूं, चाहे मैं अपना कुछ स्टार्ट करूं, स्टार्टअप बनाऊं या चीज़ें करूं जिससे मैं और लोगों को भी जो है रोज़गार, जॉब्स दो।
हम्म। यानी ये मानसिकता में बदलाव बहुत बड़े।
ये मानसिक मदद। और ये नहीं कि सिर्फ रोज़गार ये है जब मैं कहीं काम करने जा रहा हूँ, कोई फिजिकल प्लेस में जा रहा हूँ, आप इंटरनेट पे बैठ के, विश्व के अंदर बैठ के अपना बिजनेस कर सकते हैं। और अभी प्रधानमंत्री जी जब अरब देश पे गए हुए थे तो रुपए जो हमने लॉन्च किया हिंदुस्तान में, जिससे जिसने जो है मास्टर कार्ड और, और वीज़ा जो विश्व के सबसे बड़े ट्रांजैक्टिंग पेमेंट गेटवेज हैं उनको हिला दिया, उसको भी यूएई में कहा कि हम कोशिश कर रहे हैं कि रुपए को लागू करें। उससे एक जो हिंदुस्तानी है, एक आम आदमी है जो बाहर जा नहीं पाता था, ट्रैवल नहीं कर पाता था, बिजनेस नहीं कर पाता था, खरीदारी नहीं कर पाता था क्योंकि उसके पास मास्टर कार्ड या वीज़ा का कार्ड नहीं होता था, अब वो रुपए के लगते ही हट हटती आ रही है।
हम्म। हम्म।
हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हिंदुस्तान का जो रुपया है, जो जो करेंसी है, वो 1978 से फ्लोटिंग करेंसी रही है और करीबन तेरह से पंद्रह देश हैं विश्व में जो हिंदुस्तान के रुपए को रिजर्व करेंसी बना के रखते हैं। मतलब कि जैसे हम डॉलर के अंदर या यूरोप में रखते हैं रिजर्व, जापानीज येन में रखते हैं और ट्रेडिंग कंट्रीज़ के अंदर रिजर्व रखते हैं, ऐसे वो देश हिंदुस्तान के रुपए में रखते हैं। उससे रुपए की जो ट्रेडेबिलिटी है, कैपेबिलिटी बड़ी है और लोग जो वहाँ पे काम कर रहे हैं, चल रहे हैं, उसकी कैपेबिलिटी बड़ी है। तो ये जो बाउंड्रीज होती थी पहले कि हाँ ये बाउंड्री है कि हम हिंदुस्तान में या बिहार में या असम में बैठे हैं या फिर हम जो है जम्मू में बैठे हैं तो काम नहीं कर सकते, या कश्मीर के किसी प्रांत में बैठे तो काम नहीं कर सकते, अब वो बाउंड्रीज जो हैं ख़त्म होती जा रही हैं।
हम्म। जी। हम्म।
और इसको मद्देनज़र रखते हुए WTO को ये देखना ज़रूरी है कहाँ से कंज्यूमर आ रहा है, कहाँ पे प्रोडक्शन हो सकता है और सप्लाई हो सकती है।
हम्म। हम्म।
तो इसको देखते हुए उपराष्ट्रपति जी ने कहा कि ये जो स्ट्रक्चर्स बने हुए थे उनमें रिफॉर्म लाना ज़रूरी है ताकि हम इसको देखें कि किस तरीके से हम बढ़ोतरी, इसको हम रोक नहीं सकते, चाहे कोई देश रोकना चाहे, चाहे कोई पॉलिटिशियन रोकना चाहे, इसका आज रोक नहीं सकते।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
ये ऐसा मार्केट ड्रिवन इकोनॉमिक सिस्टम हो गया है, ऐसी पावर आ गई है डिजिटल फ्रेमवर्क से, और अब तो हम 5G की तरफ जा रहे हैं, हिंदुस्तान उसकी तरफ मूव कर रहा है, तो और टेलीकम्युनिकेशन रेवोल्यूशन आएगा और कॉस्ट कटिंग।
हाँ। हम्म। जी। हाँ।
आज वैसे ही हम सबसे लोएस्ट कॉस्ट फंक्शन पे विश्व में चलते हैं, तो उससे जो बूस्ट मिल रहा है इंडियन इकोनॉमी को और एक आम आदमी की इकोनॉमी को, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हिंदुस्तान एक आम आदमी से बनता है, इसमें 90-95% पॉपुलेशन आम आदमी की है, रिच लोगों की नहीं है।
हाँ। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
पर वो जो है जब उसको एक बेनिफिट मिल रहा है ग्रोथ का, तो मेरे विचार में वो हिंदुस्तान का सर ऊंचे की तरफ लेके जाएगा, ट्रेड भी बढ़ाएगा, अपने लिए पैसा भी बढ़ाएगा, और जो रियल जीडीपी जो हम देखते हैं वो फेल्ट होगी एक आम आदमी के प्रति।
यानी ग्रोथ के साथ प्रॉस्पेरिटी जो है देश में। जी हाँ। हाँ हाँ। ठीक है। कटोच सर, आखिर में छोटा सा कमेंट चाहूँगी चैलेंजेस को लेकर। आपको सबसे बड़े चैलेंजेस अगर पॉइंट्स में बात करें तो क्या लग रहे हैं अगर एशिया के युग की बात हम करते हैं तो?
देखिए, सबसे बड़ा चैलेंज मैं अपनी अपनी तरफ से देखता हूँ तो वो इंडियन ओशन में है।
ठीक है।
अभी देखिए, अगर आप देखोगे तो इंडियन ओशन में क्या है, जो भी हमारा ट्रेड है, जितने जो भी हमारी एनर्जी सप्लाईज है भारत की, चीन की, आसियान कंट्रीज़ की और जापान की, वो सब ओशन से आती है। और जितना भी हमारा जो ट्रेड है, मेजर ट्रेड जो है वो वहाँ से आ रहा है। अभी बहुत सालों से भारत और चीन दोनों देश, हम अपने आप को कॉन्टिनेंटल पावर मानते थे। हमारी हमारी जो दृष्टि थी वो लैंड के ऊपर थी। मुझे लगता है वो सोच अभी बिल्कुल बदल देना चाहिए। अभी आप अपना ध्यान इंडियन ओशन पे लाइए और इसीलिए प्रधानमंत्री के जितने भी आ, वो जब भी भाषण देते हैं, अभी उनका जिक्र इंडियन ओशन के ऊपर होता है। मैं एक सिर्फ छोटी सी बात इसके ऊपर बताना चाहता हूँ।
जी।
जब आप हिंदुस्तान का नक्शा देख रहे हो, आप नॉर्मल तरीके से मत करिए, उसको उल्टा करके देखिए और साउथ को ऊपर लाइए और उसके बाद देखिए हजारों किलोमीटर का जो ओशन है वो आपका ओशन है और वो मैं समझता हूँ सबसे ज़रूरी है।
अच्छा। हम्म।
एक दूसरा, जहाँ तक हम इंटरनल इंटरनेशनल सिक्योरिटी की बात करते हैं, मुझे लगता है कि फ़िलहाल जो गल्फ में जो प्रॉब्लम चल रहा है उसके ऊपर हल जल्दी निकालना मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर फ़िलहाल तो स्टेबिलिटी है, लेकिन अगर मामला बिगड़ जाए और ईरान और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में जो झगड़ा है वो full full fledged war on the ocean में हो जाए, तो ये जो हमारे एनर्जी सप्लाई रूट्स हैं ये बंद हो जाएंगे।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। ज़रूरी है। जी। ठीक है।
तीसरा, मैं समझता हूँ एक इंटरनल सिक्योरिटी स्ट्रक्चर्स जो है हमारे एशिया में, ये और मजबूत करने की ज़रूरत है। कोऑपरेशन और कंपटीशन दोनों चलेंगे, लेकिन जहाँ तक हो सके आप अगर आप कोऑपरेटिव एस्पेक्ट्स बढ़ा दोगे जो, और जिस प्रकार से हमारी विदेश नीति चली है पिछले पाँच या छः सालों से, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल सही रास्ते पे है और ये इसी प्रकार से चलती रहना चाहिए।
ठीक है। हम्म, हम्म। जी। ठीक है, अ, तो इसी के साथ जो देश देशांतर का आज का अंक है उसका समय फिलहाल यहीं पूरा हो गया है। अ, इस कार्यक्रम को आप चाहें तो यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और आपकी राय और जो सुझाव है उनका हम हमेशा बेसब्री से इंतजार करते हैं, इसलिए देश देशांतर के इस अंक को लेकर भी अपने राय और सुझाव साझा करना मत भूलिएगा। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।